बाजार का अपडेट दें, लगातार दूसरे दिन बाजार ने रिकॉर्ड बनाया, इंट्राडे में निफ्टी ने 23,889, सेंसेक्स ने 68,769 का नया रिकॉर्ड बनाया, और कारुबार के अंतवे सेंसेक्स 621 अंग चड़कर 38,674 पर बंद हुआ, निफ्टी 147 अंग चड़क दिगज शेरों में सबसे ज़्यादा तेजी दर्श की गई, बाजार में आज की शांदार तेजी की बड़ी वजह समझते हैं, हमारे से होगी वरुन दूबे से अगर आप देखेंगे तो बाजारों में जोरदार तेजी देखने मिले और पूरे जोश में बाजार थे, ग्लोबल मारकेट अगर आप देखेंगे तो वहां से इतना ज़्यादा सपोर्ट नहीं था, लेकिन हमारे मारकेट जो है, वो अपनी ही चाल चल रहे हैं, और निफ तर की तेजी नहीं है, चितनी दिगजों में हैं, आप निफ्टी के टॉप गेनर से इसका अंदासा लगा सकते हैं, जहां पर रिलांस जैसे हवी वेट्स जो है, महां 3-4 पसंट के आसपास की गेंज देखने मिले है, अल्टा टेक सिमेंट, आई सिय से बैंक, इनफाक जो दिगज बैंक से उन में अच्छी खासी तेजी थी, ग्रासिम जैसे काउंटर से जहां पर अच्छे खासे गेंज थे, लूजिंग एंड पे आपो लोग हॉस्पिटल, बजाज आटो, MNM, टाटा स्टील जैसे काउंटर से काफिया तक, आटो स्टॉक्स में अगर आप दे अच्छी खासी खाईदारी देखने मिली, इसके अलावा खबरों के चलते, वेदानता, CE, इन्फो सिस्टम यहां पर जो ब्लॉग डिल हुई, उसका इंपक्ट दोने इस टॉक्स में देखने मिला, भारत डायनमिक्स, इन्होंने अपने प्रेंटेशन में बताया कि किस तर बेटर लिटरंस दिखा के टिका हुआ नजा आया, यह सबसे अच्छी बात है, इसके अलावा मिटकेप स्मॉल कैप्स में गेनर्स की बात करें, तो आज सिमेंट स्टॉक्स, यहां पर काफी अच्छी तेजी देखने मिली, इंडिया सिमेंट को देखे, 14-15% के आसपास के यहां पर थे, CEC, Umbar Enterprises, TitaGar Rail में तेजी थी, Losing End पर, Fino Payment Bank, Ratan India, NMDC, MCX जैसे काउंटर से जहां पर गिरावट देखने मिली, तो मिटकेप स्मॉल कैप में अगर आप देखेंगे, तो ज़्यादा तेजी नहीं थी, काफी साइज स्टॉक्स हैसे थे जहां पर बाजार को सहारा मिल रहा है